पब्लिक टीवी आपकी आवाद प्रविण अगरवाल और गीता अगरवाल सा परिवार रहे सभी ने आयुजित हवन पूजन में भाग लेकर धर्म लाब कमाया तो वहीं पूजन के बाद जंडे को उचा कर कारेकर्ण की तैयारिया की गई इस अबसर प्रविधान राकेश अगरवाल ने बताया कि 23 मार्च से 26 मार्च तक विराट भगती सत्संग आयुजित होगा जिसमें परमपूजे सुधानशुजी महराज संबोधित करेंगे सभी भक्तों से अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा भक्तगर कारेकर में भाग लेकर धर्म लाब कमाए इस अबसब प्रवीन अगरवाल ने बताया कि परमपूजे सुधानशुजी महराज का सत्संग कोरोना काल के बाद पर्थमबार हो रहा है सुधानशुजी महराज का मुरदवाद में आगमन हो रहा है इसे लिए सभी भक्तगर महराज जी का दर्शन करतार लाब कमाए अन्नन को आक देत कोलन को काया बजन को पोत्र देत निर्धन को माया जैगरेश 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 देवा मता चके पारवते पिता महादेश आज भूमी पूजन का कारिकर नहीं था पंद्यगारिक में और अगला कारिकर बस गुरुबर का ही है 23 से लेके 26 तक का और बड़ी धूम्जाम से बड़े शोर से जो है इस कारिकरम को करने की इच्छा है शक्ती है और सब लोग बहुत सहयो कर रहे हैं सब को बहुत-बहुत धन्यवाद हैं और मीडिया से भी यही आपिक्षा करेंगे कि वो हमारे कारिकरम को जाते ज्यादे हाइलाइट करें आज सारे टेंपो पंपुरादाबाद में जो है महाराज जी के स्ट्रीकर लग गए हैं आज हमारे याँ नाज्शु जी महाराज का प्रवचन शुरू होने जा रहा है 23 तारीक से 26 तारीक कर उसी से संबंदित एक विशाल पंडाल यहां पर लगाये जाएगा और पंडाल लगाने के लिए हमको सब टेंटिंग बगरा सब करनी है उसी के लिए वेदिक मंत्रों चारण के साथ यहां पर भूमी पूजन किया गया जिससे कि हम प्रवचन पंडाल यहां पर लगा सके हमारी हिंदु संस्क्रती में माना जाता है कि किसी भी चीज़ के प्रारव होने से पूजन का होना जरूरी है समी देवी देफताओं का आवान करना जूरी है इससे कि हमारा किसी कारे में कोई भिख्रवादा ना आए और टोब हमारी रख्चा करें हमारा सही योग करें इसी के लिए हमने यहां पर भूमी पूजन किया है समी लोगों ने आपसे मिल जोग पर बेजिंग मत्तरों चाला के साथ ब्राम मर्से करवाया गया है शम्केत वने भी एक घंटे बजे है